शरीर मनुष्य का है लेकिन मन तो पशु का है। तो ये हमें सोचना है गहराई से कि हम मनुष्य कैसे बनेंगे। मनुष्य होने का सबसे बड़ा चमत्कार है कि तुम योग कर सकते हो। भोग तो सब करते हैं, पशु भी भोग करते हैं। एक चिड़िया, एक पक्षी है, वो जाकर देखिए, वो अपने उसके छोटे छोटे चूजे हैं, बच्चे हैं, चिक्स हैं उसके छोटे छोटे। अब वो दाना चुग कर लाती है, अपने मुंह में भर के लाती है, अपने बच्चों के मुंह में डालती है, खिलाती है उनको। ये प्रकृति है, प्रकृति उससे करवा रही है। क्या वो अपने बच्चों का पालन पोषण नहीं करती? कुछ महानुभाव ने कहा कि नहीं, मनुष्य अपने बच्चों का पालन पोषण करता है, जानवर छोड़ देते हैं ऐसी। भाई बहुत बड़ी गलतफहमी में है आजकल, तो इतनी गलतफहमियां नहीं होनी चाहिए। डिस्कवरी चैनल आता है, जरा देखिए, उसमें जानवरों के बताए बारे में बताया जाता है कि वो अपनी सोसाइटी कैसे मैनेज करते हैं। तो ये कहना कि human beings are a social animals, very wrong, very wrong conclusion. Human beings are spiritual. अगर आप ये कहते हैं तो फिर उसके मनुष्य होने की महानता साबित होती है। सोशल तो कुत्ता भी सोशल होता है अपनी तरफ से, हर व्यक्ति अपनी अपनी सोसाइटी को मेंटेन करता है। जितने भी जीव हैं, चाहे पशु पक्षी हैं, चाहे जितने भी तरह इस संसार में जीव हैं, मछलियां हैं, आप समुद्र में चले जाइए, वहां भी मछलियां अपना सोसाइटी मेंटेन करती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल मत कहिए कि मनुष्य human being is social animal. ऐसा कह देने से मात्र ये अब डेफिनेशन बहुत पुराना हो गया, आउटडेटेड हो गया। अब इसको अपडेट करिए थोड़ा सा, क्योंकि ज़माना अपडेट का है, ठीक। तो ये इस डेफिनेशन पर ऐसा नहीं कि किसी ने कुछ कह दिया तो वो ब्रह्म वाक्य नहीं हो गया। कोई कुछ कह देगा तो वो ब्रह्म वाक्य, हाँ उसकी उतनी खोज थी, उसने उतना कहा, उसके आगे भी तो खोजा जा सकता है, रिसर्चेस आगे भी तो हो सकती हैं। तो अपने आप को, अपनी सोच को, अपनी थिंकिंग लेवल को जो है उसे बढ़ाइए, थिंकिंग लेवल जो है हाई कीजिए और सोचिए। फिर ह्यूमन बीइंग, अगर हम मात्र इतना ही सोच रहे हैं कि हमें खूब बढ़िया खाना है, खूब बढ़िया पहनना है और खूब बढ़िया से हमें संतान की उत्पत्ति करनी है, तो you are animal, not more than that. और फिर अपने बच्चों को पालन पोषण करना, तो चिड़िया भी तो पालती पोसती है अपने बच्चों को, हम्म एक मछली भी पालती पोसती है। एक जो वो होता है, कहते हैं कछुआ, वो अंडे कहीं और देता है, खुद बैठता कहीं और है, और उतनी दूरी से वो रेडिएशन छोड़ता है अपने बच्चों को, अंडों को सेकने के लिए। तो इस, इस तरह के साइंसेज हैं, इस तरह के, इसलिए कैपेबिलिटीज एनिमल्स की अलग अलग है, उनकी वर्ल्ड्स भी अलग अलग हैं, उनकी जो विजन्स हैं वो भी अलग अलग है। मनुष्य अपने विजन में जीता है और वो सोचता है कि दुनिया इतनी ही है जितना मैं देखता हूं, मैं सुनता हूं। थोड़ा सा साइंस भी पढ़ोगे, बायोलॉजी भी पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगी कि दुनिया उतनी नहीं है।
ठीक, हमारे आंखों की संरचना जितनी है उतनी हम दुनिया देखते हैं, और दूसरे कई जीव हैं जिनकी आंखों की संरचना मनुष्य से बहुत अलग है, अर्थात उनका जो आई है, जो फ्रेम ऑफ आई है, वो बहुत डिफरेंट है, तो वो अलग देखते हैं, उनका एक्सपीरियंस वर्ल्ड बहुत ही अलग होता है, हमारे से बहुत ही अलग हो जाता है। तो इसलिए बहुत फर्क है, लेकिन फिर भी पशुता इन चार चीजों में समाई हुई है, आहार, निद्रा, भय, मैथुनम, ये पशुता इन चार चीजों में समाई हुई है। अगर यहीं तक कर लेना तुम्हारे जीवन का लक्ष्य है तो तुम पशु ही हो, तुम मनुष्य थोड़ी ना हो फिर। ठीक, तो अगर योग के, इसलिए योग मनुष्य का सामर्थ्य है, योग से आपके अंदर मनुष्यता का विकास होता है और भोग से पशुता का विकास होता है। क्या भोग छूट जाएगा? नहीं। भोग और योग दोनों की पूर्णता को प्राप्त करता है एक योगी। एक योगी जो है वो उसकी पूर्णता को प्राप्त कर लेता है। इसलिए महर्षि पतंजलि के इस ग्रंथ को हम पढ़ते हैं या जानने समझने का प्रयास करते हैं तो कई चीजें स्पष्ट होती हैं, कई रहस्य सामने आते हैं योग और भोग से संबंधित। लेकिन मनुष्यता की पहचान भोग से नहीं है, मनुष्यता की पहचान योग से। अगर योग नहीं है, अब योगी आ-, आजकल तो क्या किया जाए कि समय, ए, परिभाषिक विकृतियां इतनी अधिक आ चुकी हैं कि योग की परिभाषा, कुछ लोग योग अपने आप को ग्रैंड मास्टर ऑफ yoga, तो मैंने सोचा कि लगता है कि विभूति पाद में जितनी भी सिद्धियां हैं इस आदमी ने प्राप्त कर ली होगी, क्योंकि क्या लिखता है, ग्रैंड मास्टर ऑफ yoga. ठीक, शरीर को ऐंठ लेना, ऊपर नीचे कर लेना, this is not yoga my dear. ठीक, ये yoga नहीं है, दिस इज नॉट yoga. तो yoga क्या है? तदद्रष्टु स्वरूपे अवस्थानाम, अपने स्वरूप में जाकर स्थित हो जाना योग है। योगश्चित्त वृत्ति निरोध, चित्त वृत्ति का निरोध योग है। अगर ट्रेनिंग लेनी है तो इसके लीजिए कि चित्त वृत्तियों का निरोध कैसे होता है, कैसे थॉट वेव्स को अपने कंट्रोल में लिया जाता है। ठीक, और हमेशा अपने कंट्रोल में रखा जाता है, ये नहीं कि एक समय के लिए, होल डे आप उन थॉट्स वेव्स को अपने कंट्रोल में रखें, अपनी ऊर्जा को अपने नियंत्रण में रखें। आपके शरीर के अंदर प्रत्येक क्षण ऊर्जा का प्रवेश हो रहा है, ऊर्जा ट्रांसफॉर्म हो रही है और ऊर्जा चारों तरफ प्रसारित भी हो रही है। बहुत सारी एनर्जी आप ऐसे ही लूज कर रहे हैं और बहुत सारी एनर्जी आप गेन भी कर रहे हैं, तो उसका बहुत ज़्यादा लाभ नहीं, क्योंकि आपका कंसंट्रेशन वहां पर नहीं, आपकी चेतना वहां पर नहीं है। आप इस ऊर्जा के इस जो ट्रांसफॉर्मेशन का जो लॉ है, ऊर्जा can, energy can be transform, neither be created nor be destroyed, ये जूल्स लॉ सब लोग जानते हैं। एनर्जी का जो, अ, लॉ है ये जानते हैं लोग। तो, अ, इस ऊर्जा को कैसे हमें गेन करना है? फोर फाइव फॉर्म्स में एनर्जी जो है ना, ये फाइव फॉर्म्स में हमारे अंदर फ्लो करती है। फाइव फॉर्म्स क्या है? क्षिति जल पावक गगन समीरा, अर्थात earth, water, fire, sky element आप उसे कह सकते हैं, स्पेस एलिमेंट भी कहते हैं, गगन जिसे हम कहते हैं, गगन हो गया, एंड एयर, वायु। तो वायु तत्व है, अग्नि तत्व है, पृथ्वी तत्व है और आकाश तत्व है और जल तत्व है। तो ये फाइव फॉर्म्स में एनर्जी फ्लो करती है हमारे अंदर। तो इस, इस पांचों को संतुलित और बैलेंस रख सकें तो आप तो एक तो शारीरिक स्वस्थ भी रहेंगे और मानसिक रूप से भी स्वस्थ रहेंगे। कई बार हम फिजिकली बैलेंस करने के चक्कर में तो रहते हैं भाई ये खाना है, ये नहीं खाना है, हम फिजिकली अपने आप को बैलेंस करते हैं, लेकिन मेंटली हम कई बार लूज कर जाते हैं चीजों को। ठीक, तो योग का अर्थ बैलेंस है। योग का मतलब आपने ये एक्सरसाइज कर लिया, वो एक्सरसाइज कर लिया, फिर आप में और एक जबूरे वाले में अंतर क्या रह जाएगा भाई? ड्रामा और योग में what is the difference between drama and yoga? ठीक, तो नहीं, ये बैलेंस करने का जो आर्ट है, एनर्जी को बैलेंस करने का आर्ट, एनर्जी के फ्लो को बैलेंस करने का जो आर्ट है, एनर्जी के फ्लो को कंट्रोल करने का वो तरीका। अब एस्ट्रोलॉजी, कुछ yoga वाले मुझे मिले, एस्ट्रोलॉजी के बहुत बड़े खिलाफ थे। What you know about it, what you know about it, how the energy is coming from planets to us. वो भी पार्ट है हमारे, वो भी हमारे पार्ट है और उनका पार्ट हमारे अंदर है, तो वो हमें इंपैक्ट तो करते हैं, प्रभाव तो डालते हैं, वहां से भी एनर्जीज आती हैं, दिखती नहीं, बहुत सारी एनर्जीज नहीं दिखती है, हर चीज दिखेगी क्या? ठीक, तो अब जो है एनर्जीज आती हैं, हमारे पास आती हैं, उनका प्रभाव होता है, तो उसको भी योग के अंदर बहुत बड़ी शक्ति है सारी चीजों को बैलेंस करने की। वो एक बैलेंसिंग टेक्निक है, yoga एक बैलेंसिंग टेक्निक है, और वो जो कंप्लीट बैलेंस स्टेट है, हंड्रेड परसेंट जो बैलेंस स्टेट है, वही मैच्योर yoga स्टेट है, वही ध्यान की अवस्था है, वही जो हमें समाधि की ओर ले जाती है। तो ये हमें समझना है, उसमें पावर्स हैं, उसमें एनर्जी है, उसमें एनर्जी को यूज करने की टेक्निक्स हैं, how to use your energies. तो ये समझने की जरूरत है। yoga को सिर्फ एक ड्रामा बनाकर रख देना ठीक नहीं है। तो आसनाज हैं, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, तो ये सब चीजें जरूरी है, इन सबको करना जरूरी है। सिर्फ ड्रामा क्यों बन रहा है? अब मैं, अब कुछ लोग और कह सकते हैं कि भाई नहीं, जो योग आसन करते हैं उससे भी तो बैलेंस आता है, हंड्रेड परसेंट बैलेंस आता है, बिल्कुल बैलेंस आता है, नो डाउट। ड्रामा तब बनता है जब आप इसे स्टेज शो बना देते हो, वहीं तक इसको सीमित सीमित छोड़ देते हो और फिर उसके आगे की चीज़ बताते नहीं हो, गाइड नहीं करते हो उसका। तो ये जब हम उसको और कमर्शियल बना देते हैं, हम हम उसको पूरी तरह से कमर्शियल बना देते हैं। दो चीजें हैं, एक योगी व्यक्ति है जो बहुत कुछ जानता है और आपको बता रहा है और बदले में शुल्क ले रहा है, ठीक है, तो ठीक है, एक योगी है वो आप वो आपको कुछ गाइड कर रहा है और आपने उसको कोई शुल्क दे दिया, कोई गलत बात नहीं। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जो वो अपने आप को yoga में इसलिए ट्रेन कर रहा है कि वो yoga टीचर बनकर पैसे कमाएगा, तो यहां पर मामला गड़बड़ हो जाता है, यहां पर बातें बिगड़ जाती हैं फिर, ठीक ना, कि आप अपने आप को yoga में ट्रेन करेंगे और उसके माध्यम से आप करेंगे क्या, आप पैसे कमाएंगे yoga टीचर बन के। तो यहां पर बातें बिगड़नी शुरू हो जाती, यहां पर चीजें बिगड़नी। हाँ ठीक है, आदमी एक सात्विक रास्ते पर चलना भी चाहता है, इसलिए भी yoga टीचर लोग बनते हैं, अच्छी बात है, आप करिए। लेकिन इस उद्देश्य से मात्र अगर आप ये कर रहे हैं कि आपको अर्निंग करनी है, तो फिर हो सकता है कि आप बहुत सफल ना हो पाए, ना yoga में और ना अर्निंग में, दोनों में, ठीक ना, दोनों में आप सफल ना हो पाए। Yoga is life, योग एक जीवन है, इसे जीवन का, का लक्ष्य बनाइए। फिर देखिए योग के अंदर वो सामर्थ्य है, वो ताकत है कि सारी दुनिया आप झुका सकते हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि भारत का एक सिद्ध योगी और पूरी दुनिया की सेना अगर खड़ा हो, खड़ी हो जाए उसके सामने, तो वो योगी अकेले ही सबको परास्त कर देगा। इतनी क्षमता, इतनी शक्ति। लेकिन अब यहां पर एक बात आती है, क्या योग इसलिए करोगे कि सारी दुनिया पर विजय प्राप्त कर लो, सारी दुनिया को हरा दो? ऐसी मानसिकता रखने वालों से योग नहीं होता। ऐसी आसक्ति रखने वालों से फिर योग की चरम सीमा को स्पर्श करना उनके लिए कठिन हो जाता है। तो विचारधारा, ठीक, उन विचारधाराओं का नियंत्रण योग है। तो हमारी सोच सबसे पहले, अगर आप योगी बनना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने सोच को संयमित कीजिए, अपने विचारों को संयमित कीजिए, सही उद्देश्य चुनिए और योग को जीवन बनाइए। Yoga इसलिए मत सीखिए कि आप कुछ धन कमा लेंगे या कुछ प्रचार कर लेंगे, कुछ नहीं। योग को अपना जीवन बनाइए। कोई आपको सम्मान देगा नहीं देगा, कोई आपको पूछेगा नहीं पूछेगा, आपको पैसे देगा नहीं देगा, आप योग करेंगे। इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि आपको अर्निंग करना है। आप योग इसलिए करेंगे क्योंकि आपको कैवल्य प्राप्त करना है, आपको मुक्त होना है। जब आप उस परम उद्देश्य, परम सत्य को जानना है, आपको इस सब संपूर्ण बंधनों को काट कर फेंक देना है। ये जो पंचभूतों का बंधन है, ये जो कर्म इंद्रियों, ज्ञान इंद्रियों का जो बंधन है, मन का बंधन, अहंकार का बंधन, अहम भाव का बंधन, अविद्या का बंधन, इन सभी बंधनों को काट कर फेंक देना है। आप इस लक्ष्य से योग करिए, फिर देखिए ऐसी अद्भुत सफलता प्राप्त होगी कि उसे दुनिया भी देखती रह जाएगी। और जो योगी हो गया उसे किसी चीज की कमी नहीं होती कभी भी, जो योगी हो गया। ठीक, तो ये हमें समझने की आवश्यकता है। फिर योग करना है, फिर समझ में आएगा ये मनुष्य जीवन योग के लिए मिला है। मनुष्य जीवन की सार्थकता ही योग है, भोग नहीं है। भोग तो जानवर भी कर रहे हैं, हाँ मनुष्य भी भोग करता है, लेकिन जब योग से सम्मत हो जाता है तो उसके लिए वो भोग भी नुकसानदायक नहीं होते, भोग भी नुकसानदायक नहीं होते। होता क्या है ना कि जब शरीर धारण कर लिया तो शरीर के साथ तो भोग जुड़े ही हुए, लेकिन इस शरीर में जब योग होना शुरू हो जाएगा तो वो भोग में भी योग आ जाएगा, वो भोग भी कारक बनने लग जाएंगे, मुक्ति के कारक बनने लग जाएंगे, वो बाधा नहीं बनेंगे। तो विचार करने योग्य बात है, महापुरुषों ने करके दिखाया और हमारे सामने उदाहरण रखा कि हाँ भोग भी जो है योग में सहायक बनने लगेंगे। तो आप कैसे करते हैं, आपने क्या जाना, कितना समझा? तो जब ये सभी तभी संभव है ना जब आप योग को अपने जीवन का लक्ष्य बनाएं। आप भोग को अपने जीवन का लक्ष्य बनाएंगे फिर तो मुश्किल है कि योग हो पाए। तो योग को अपने जीवन का लक्ष्य बनाएंगे तो योग भी होगा और भोग भी होगा और जीवन का कल्याण भी होगा, सही तरीके से जीवन आगे बढ़ेगा और विश्व शांति। मैं तो ये कहता हूं अगर विश्व शांति लाना है तो प्रत्येक व्यक्ति को योग का मर्म समझाना चाहिए और वो अपने जीवन में योग को लक्ष्य करके चले तो जीवन की पूरी जो आज हमें दिख रहा है हिंसा, युद्ध, मार काट, ये सारी चीजें अपने आप वो हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगे। अगर योग की विचारधारा अगर प्रत्येक मनुष्य अपनाना शुरू कर दे तो, तो विचार करें और जरूर प्रयास करें कि अपने जीवन में योग को महत्व दे पाए, तभी मनुष्य जीवन सार्थक है, अन्यथा समय व्यर्थ गुजर रहा है।